और उस गाड़ी वाले बंदे ने यार इनका क्या ही बेवकूफ बनाया, क्या ही बेवकूफ बनाया भाई, ये लोग कैसे दिमाग लगा लेते हैं। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिना न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg mobile gameplay video में। अब इस मैच में यार एक चीज दबा के आती है, वो होता है गुस्सा, क्योंकि सीन ही कुछ ऐसे हो रखे होते हैं, गलत सीन पे गलत सीन, और एक जगह पे यार तीन तीन स्क्वाड से एक ही बार में लड़ना पड़ता है। खैर वो सब बहुत जल्द होने वाला है, लेकिन फिलहाल जोर जा रखे हैं और यहाँ पूरे चार चार बंदे हैं मेरे मुंह के सामने।
लेडी।
अभी के लिए मेरे को बस एक बंदा दिखाई देता है, ऊपर से भाई कूदा फांदी पेलने है।
नीचे। सारे बंदे।
और अभी तक तो एक अकेला बंदा दिखाई दे रहा था, लेकिन करते करते ये चार में बदल जाते हैं।
राइट
और यहाँ मजाक नहीं करूंगा यार, मेरे को सही में कहीं से भी नहीं लग रहा था कि मैं बच पाऊंगा यहाँ पे, इसलिए मैंने पहले यूएमपी से उस बंदे की पेटी बनाई। मैं पीछे की तरफ गया, भाई आगे से बंदा भगते हुए आ रहा है, एक भाई कूदते हुए आ रहे हैं, लेकिन यार सिर्फ यूएमपी यूएमपी से आखिर के दो तीन बंदे पेल जाता हूँ। लग नहीं रहा था यार बच पाएंगे, लेकिन बच जाते हैं जैसे तैसे। और यार चार चार पेटियां पड़ी है तो दबा के लूट लाट की जाती है। अब इनको लूट के यार जाएंगे रोझोक की तरफ, क्योंकि इधर बस गिने चुने चार बंदे आए हैं और लगभग बहुत बार ऐसा ही सीन होता है। तो मैं दे पकड़ता हूँ गाड़ी और सीधा रोझोक पहुंचता हूँ। और यहाँ पे यार बंदों की कमी नहीं होगी और बॉटों की भी कमी नहीं है। एक बॉट मेरे मुंह के सामने ही खड़ा है। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं बैटल ग्राउंड्स ऐप की, जिसकी मदद से आप कई सारे pubg के टूर्नामेंट्स खेल सकते हो। और इसमें लगभग डेली के डेली फ्री टूर्नामेंट्स होते हैं, जिसमें आपको कोई भी एंट्री फी नहीं देनी, लेकिन जीतने पे आपको प्राइज मनी मिलेगा। और अगर जीत नहीं पाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, अगर अपने बंदे पे लें तो आपको उसके भी पैसे मिलेंगे। और इसमें जिस भी मैच में आप एंटर करोगे उसका आईडी पासवर्ड आपको इसी ऐप के अंदर मिल जाएगा, वो भी मैच स्टार्ट होने के 15 मिनट पहले, ताकि आप आराम से जाके खेल सको मैच को। साथ ही साथ इसमें रेफर एंड अर्न का भी फीचर है, तो आप अपने दोस्तों को इनवाइट करके भी कुछ पैसे अर्न कर सकते हो। तो यार इस ऐप को ट्राई करना मत भूलना, इस ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। ट्राई करके देखो यार, बंदे ही तो पेलने हैं, दिक्कत किधर आ रही है।
और यहाँ मैं बॉट को पेलता हूँ और बॉट को पेलते ही ये बाकी बंदे भड़क सा जाते हैं। मेरे ख्याल से बॉट की किल इन लोगों को चाहिए थी। खैर मैं यही टूटी फूटी दीवार पे खड़ा हूँ, बस देख रहा हूँ कि यार बंदे हैं किधर और आखिर बंदे हैं कितने। एक बंदा वहां से पीक किया था लेकिन उसके बाद भाई गायब सा हो गए हैं, दिखा नहीं दोबारा वो।
ए, दरवाजे में खड़ा है।
और हमारे भाई बस थोड़ी देर के लिए दरवाजे में दिखाई देते हैं लेकिन उसके बाद बिल्कुल गायब। तो मेरे को लगता है यार एक आखिरी बंदा होगा तभी इतना भाई डर के खेल रहे हैं। तो मैं गाड़ी लेके सीधा इस घर पे पहुंचता हूँ। अब एक फुट स्टेप छत से आ रहे हैं लेकिन यहाँ पे अकेला बंदा नहीं है, एक आध और बैठे हैं।
आ गया नीचे से। अब फिनिश में।
अब जब जॉर्ज कोई नहीं आया, मेरे को लगा था रोजहॉक में बंदे ही बंदे होंगे, भरा पड़ा होगा, जगह नहीं होगी खड़े रहने की। लेकिन यहाँ आके यार बस निराशा ही मिलती है। दो बंदे मिले, वो भी नॉक नॉक पड़े हैं, इनके टीममेट लोग भी नहीं है यहाँ पे। लेकिन इसके बाद मैं जहाँ पे जाता हूँ ना, वहां पे यार बंदों की कमी नहीं होती। तीन तीन स्क्वाड के बंदे एक ही जगह पे, एक ही घर के आसपास मिलते हैं। अब मैं बग्गी उठाता हूं और सीधा पहुंच जाता हूं या स्कूल के बगल में, और देखो यहाँ पहले से ही लड़ाई चल रही है। और इन गाड़ी वाले बंदों की भी अपनी ही चौड़ है, बीच सड़क में, बीच रोड में गाड़ी रोक के यार गोली चला रहे हैं। अब यार उनको देखता हूं जिनको ये पेल रहे थे। और इस घर में पहुंचे हुए मेरे को ठीक से डेढ़ मिनट भी नहीं हुआ है। सिर्फ डेढ़ मिनट के अंदर अंदर मेरे को सात आठ किल मिल जाती है। आठ से सीधा सोलह पे किल पहुंच गई। अभी खत्म नहीं हुआ है लेकिन सीन, इनको पेलने के बाद न जाने क्यों और बंदे आ जाते हैं। मतलब हर किसी को यहीं पे लड़ाई लड़नी है। यही होता है यार pubg में, बंदे न जाने कौन से कोने में जाके लड़ते हैं। अगर मैं उस कोने में हूं तो बहुत ही बढ़िया केडी बच जाएगी, लेकिन अगर वहां से दूर हूं तो यार ये आपस में टिल जाते हैं।
और हमारे ये भाई न जाने क्या सोच के यहाँ पे पैदल भागते हुए आते हैं। मेरे ख्याल से ये लोग कहीं दूर से आए हैं, इनको पता ही नहीं था कि हम यहीं पे लड़ रहे थे। खैर एक को नॉक करके रखा है, बस इंतजार कर रहा हूं इनके बाकी टीममेट के आने का।
आया कौन भाई डीपी वाला कहाँ है? ओ भाई।
अब मैं सोच रहा था यार पीक पाक करके चौड़ में पेलूंगा। पीक करते करते यार दीवार पे आधी गोली लगती है और उसके बाद हमारे भाई डीपी से नॉक हो जाते हैं। अब यहाँ पे मैं देख रहा हूँ क्योंकि यार मैं ये नहीं चाहता कि वो लोग रिवाइव भी हो जाए, तो देखना पड़ेगा।
नाइस।
और यहाँ पे सबसे ज्यादा दुख की बात पता है क्या है, ये जिसकी अभी पेटी बनी ये वही बंदा है जिसने वहां पेड़ में आके अपनी जान की बाजी में खेल के दो बंदों को रिवाइव दिया। अब वो लोग रिवाइव होके बैठे पड़े हैं, लेकिन जिसने रिवाइव दिया उसकी सीधा पेटी बन गई। खैर उस पेड़ के पीछे अभी दो बंदे हैं और एक और बंदा कहीं दूर से डीपी पेल रहा था, यानी कि पूरी की पूरी टीम पहुंची पड़ी है यहाँ।
वही सांप बना है।
अब मैं कोशिश पूरी करता हूं कि यार स्मोक में एडजस्ट हो जाए, लेकिन यार मेरे ख्याल से वो पहुंच चुका था पेड़ के पीछे, तो मैं नेट डालता हूं वहां पे। अब बोलने के लिए मैंने नेट किया था पेड़ के पीछे, लेकिन नेट फटा रोड के आगे, हद से ज्यादा सस्ता। खैर अब नीला जोन भी आ चुका है, तो यार देखते ही देखते ये लोग भगना चालू करेंगे या हीलिंग करेंगे बैठ के।
हाँ भागा भागा पीछे भागा।
और उस गाड़ी वाले बंदे ने यार इनका क्या ही बेवकूफ बनाया, क्या ही बेवकूफ बनाया भाई। ये लोग कैसे दिमाग लगा लेते हैं।
इन लोगों की पक्का कोई दुश्मनी रही होगी, तभी इस कदर उसने बेवकूफ बनाया। भाई गाड़ी लेते हुए आते हैं, अपने टीममेट को बोला होगा कि भाई जल्दी से बैठ जाओ। अब वो लोग बैठने के लिए ओपन में भगते हैं, एक बंदा ओपन में भगता है, लेकिन यार गाड़ी वाला रुकता नहीं, वो आगे चल देता है और भगने वाले को मैं पकड़ लेता हूँ। और अभी उस पेड़ के पीछे एक बंदा और बाकी है। अब यार मेरे को लग नहीं रहा वो गाड़ी वाला आने वाला है, तो मैं ही जाता हूँ इसके पास। अब इसकी पेटी बना के मैं थोड़ी देर के लिए इधर उधर देखता हूँ कि क्या पता इंसानियत बाकी हो यहाँ पे, लेकिन यार गाड़ी वाला ना यहाँ क्या यहाँ के आगे वाले घरों पे भी देखने को नहीं मिलता। भाई गायब हो चुका था, बिल्कुल गायब। रुकने की उसने सोचा तक नहीं। असलियत में रुकना तो यार बहुत दूर की बात है। खैर उसको अभी ऑल पे दबा के गालियां पड़ रही होंगी, तो मैं अपनी गाड़ी लेता हूँ और उसको ढूंढने के लिए ऐसे ही भटक रहा होता हूँ। और मेरे को लगता है यार उन लोगों की गाली ना यहाँ पे काम कर जाती है। हाँ वही गाड़ी वाला बंदा जहां तक मेरे को पता है हमको मिल जाता है। और अब चलती गाड़ी में मैं डैमेज बहुत ज्यादा दूंगा, लेकिन बंदा ठिलके नहीं देगा यहाँ। और हमारे इन भाई का नाम पढ़ने के बाद मेरे को 100% हो जाता है कि ये वही बंदा है जो वहां से भगा था। असल में यही वो भाई था जिसने मेरे टीममेट को नॉक कर दिया था। डीपी चलाई थी शायद उसने। देखो यार कहाँ पे था ये, कहाँ पे आके ठिला है। अब भाई ने चालाकी जरूर की थी, भाई भग जरूर गए थे, लेकिन यार गालियों का असर बराबर होता है। पेटी इसकी भी बन गई और यार ज्यादा देर सरवाइव भी नहीं किया, लगभग एक ही टाइम पे पेटी बनी। खैर इसको पेलने के बाद मैं चल देता हूँ गाड़ी गुड़ी बदल के और बंदे ढूंढने। अब मेरे को एक आध बंदे मिलते हैं, लेकिन यार टीम नहीं मिल रही होती, और जब टीम मिलती है तब मेरे साथ जाके गलत सीन हो जाते हैं। यहीं आके घरों पे बैठी है एक टीम।
तो लैग हो गया था भाई। गाड़ी आगे एक और राइट से। पीछे से डांसे जा रही है।
अब देखो पीछे से एक गाड़ी जा रही है और मैं ये नहीं चाहता कि वो चार बंदे हो और हमें ओपन में पकड़ ले पीछा करते हुए, तो मैं यहीं रुक जाता हूं।
और यहाँ ऊपर में भी ज्यादा देर तक अगर मैं रुक गया तो यार न जाने कौन सा सांप आएगा और पीछे से डस जाएगा। और देखो अभी मेरे को नहीं पता कि उस घर पे कितने बंदे हैं, लेकिन यार दो तीन तो पक्का पक्का बैठे हैं। तो पहले मैं बगल वाले घर पे आता हूँ और यार अब आपको पता है क्या होने वाला है, दबा के नेड। और मेरे दिमाग में ये बात ठीक से घुसी भी नहीं थी कि मेरे को नेट कर लेना चाहिए, और ये लोग नेट कुक करके डाल चुके थे घर पे। कैसे काम करता है इतना तेज दिमाग। खैर मैं इस छोटे घर पे आता हूँ और मेरे को लगता है आगे ही बंदे हैं, लेकिन बगल में भी कोई होता है खड़ा। और ये लोग जिंदगी में चैन से टीपीपी लेने नहीं देंगे। बड़े घर पे गया वहां पे नेट, छोटे घर पे घुस गया कोई और ही टीम के बंदे वहां दूर से नेट फेंक रहे हैं। खैर इसके बाद मैं दोबारा जाता हूं बड़े घर के अंदर, क्योंकि यार आखिर कब तक यहाँ रुका रहूंगा, आखिर कब तक डर के बैठूंगा नेट से। तो नेट तो मेरे कद्दू भी नहीं फटने के, लेकिन गोलियां तो चलाई ही जा सकती है। और मेरे को लग रहा है इनके नेट खत्म हो चुके हैं। और यहाँ पे एक बंदा नॉक करने का मतलब है कि उस घर पे चार बंदे हो या फिर चौदह बंदे, रस तो करना ही पड़ेगा। तो यहाँ से मैं एक बार देखता हूँ और दबा के भागने लगता हूँ आगे।
एक आ रहा हूँ। चल।
और आगे जो चीज होगी ना यार, उसका दर्द दिल पे नहीं होगा, उसका दर्द सीधा दिमाग पे होता है मेरे।
ले, उसी को उड़ाया मैंने।
और बहुत दिनों बाद दुख हो रहा है कि यार मेरे नेट से ज्यादा सस्ते किसी और बंदे के नेट हैं। इस घर पे चार चार बंदे बैठे थे, मेरे को सिर्फ एक किल मिलती है, क्योंकि ये लोग यार अपने ही नेट से ठिल जाते हैं। अब आपको लग रहा होगा कि यार मैं बहाना देने वाला हूं, लेकिन मैं सही बता रहा हूं यार, इस टाइम पे ना दिल और दिमाग दोनों पे बहुत जोर के दर्द कर रहा होता है। एक किल मेरा टीममेट ले गया, एक वही बंदा ठिला जिसको मैंने एम फोर से नॉक किया था, बाकी सारे के सारे बंदे अपने ही नेट से ठिल जाते हैं। तो यार खेलने का मन खत्म हो चुका था इस टाइम पे।
ये बंदे
लेकिन एक बार नॉक होने के बाद यार थोड़ा सा होश आता है। मैं देखता हूँ यार बाईस किल है, बंदे भी ठीक ठाक जिंदा हैं, हो सकता है कुछ तो हो सकता है इस वीडियो में, और उसके बाद होगा कुछ जरूर होगा। और आपको पता है वो क्या होने वाला है, दोबारा से गलत सीन। अब पहाड़ पे बंदे हैं और अभी वो टीम भी बाकी है जो मेरे को पीछे से नेट कर रहे थे, और वही टीम वाले बंदे मेरे को गलत सीन दे जाएंगे यहाँ पे। देखो आगे क्या होता है। अब यहाँ पे मेरे को लगभग लगभग ठीक से पता था कि वो बंदा उधर है और उसने स्कोप खोल के रखा है, लेकिन यार देखो चार किल मुंह के सामने से गायब हुई है, तो यार दिमाग ठीक से काम नहीं करता, वैसे वैसे भी काम नहीं करता है। खैर यहाँ पे मैं दोबारा डेट की तरह रिवाइव होता हूँ, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। ये लोग ठिले हैं नेट से, अपने ही नेट से ठिले हैं ये लोग, तो यार हेलमेट वेस्ट इन पे दबा के होनी चाहिए, दिक्कत नहीं आएगी।
पहना है।
और इस बंदे को न जाने क्या ही जोश चढ़ता है, ये भगते हुए रस करने के लिए आता है। भाई को लगा होगा कि यार इसके टीममेट पीछे से कवर देंगे और ये घुस के नेट नूट पेल देगा अंदर। लेकिन यार देखो भले ही हेलमेट नहीं है लेकिन ढीठ था ना, खत्म नहीं हुए अभी। मैं बोलता हूँ हेलमेट गया कद्दू लेने, पहले इस बंदे को पकड़ो नहीं तो ये हमें पकड़ लेगा। और काफी देर सब्र रखने के बाद मैं एक गिल्ली सूट वाले बंदे को पकड़ता हूँ, उसको नॉक करके मेरे को एम टू फोर पड़ जाती है। मैं बोलता हूँ ठीक है यार सामने खड़ा है हलवे की तरह, आराम से पेटी बनाऊंगा। और जब मैं ये सोच ही रहा होता ना, जब ये दिमाग में चल ही रहा होता है कि आराम से पेटी बनाऊंगा, उतने में ही ये साइड के बंदे जो मेरे पे नेट फेंक रहे थे पहले, ये लोग किल चोरी कर जाते हैं। और यार अब ना गुस्सा चार गुना ज्यादा बढ़ चुका है, सिर्फ दिमाग खराब हो रहा है यहाँ। और उसके ऊपर से यार अपने को जोन भी धोखा दे देता है। भाई बहुत ही बढ़िया, बंदे अपने ही नेट से ठिल रहे हैं, जिनको मैं ठिला रहा हूं उनकी किल चोरी हो जा रही है। लेकिन उसके बाद जब मैं ये सोचता हूं कि यार आखिरकार हम जोन में तो रहेंगे, बढ़िया सा घर है, तभी जाके जोन ओपन में बन जाता है। अब दो टीम के बंदे बाकी हैं, एक पहाड़ के ऊपर है और एक वो बंदे हैं जिन्होंने मेरी किल चोरी की। और यहाँ पे मेरे को बस एक आखिरी चीज चाहिए थी, मेरी किल चोरी का बदला।
जल्दी निपटाना पड़ेगा, दस सेकंड है।
और जहां तक मेरे को याद है ये वो बंदा नहीं था। अब आगे की तरफ गोलाबारी चल रही है और देखो जिस हिसाब से किस्मत चल रही थी ना, मैं समझ गया यार मेरे को यहाँ बदला भी नसीब नहीं होगा, क्योंकि वो लोग आपस में लड़ भिड़ जाते हैं। और ये देख के ना रुका नहीं जाता बिल्कुल, तो मैं ओपन से भागते हुए जाता हूं। और ये वो ऐसा एक मैच था जिसमें मेरे को लग रहा था यार 30 किल पक्का पक्का है, बिल्कुल मेरे जेब में है 30 किल, दिक्कत ही नहीं है, आराम से खेलूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यार देखते ही देखते एक के बाद एक गलत सीन होते जाते हैं, बंदे आपस में लड़ रहे हैं, बंदे अपने नेट से ठिल रहे हैं और खुद के साथ साथ पूरी टीम को उड़ा ले जा रहे हैं। और यार यही गलत सीन करते करते 30 से कट कर किल 26 पे अटक जाती है। अब यार दुख तो बहुत हुआ, लेकिन चिकन तो हुआ कम से कम। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते battle grounds tournament app checkout करना मत भूलना, उस ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। ट्राई करके देखो यार, फ्री टूर्नामेंट्स में ट्राई करके देखो, और जीत गए तो पेड भी खेल लेना, दिक्कत किधर आ रही है। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले, किल चोरी वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार मेरे ये दुख के लिए, मेरी ये जो किल चोरी हुई है ना, इन सब के लिए यार एक लाइक ठोकना मत भूलना, कसम से दिल को आराम मिलेगा उससे। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई डेली रात को 9 बजे से नो नो लाइफ पे लाइव स्ट्रीम वगैरह करता है, तो यार वहां पे फॉलो करना मत भूलना। नो नो लाइफ की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगी, थोड़ा नीचे की तरफ, डाउनलोड करो और बस नाम सर्च करना। और अगर आप वहां के यूट्यूबर्स की हाइलाइट्स देखना चाहते हो तो नो नो लाइफ का यूट्यूब चैनल भी डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहां पे उनको सब्सक्राइब करके हाइलाइट्स भी देख सकते हो, शायद मेरी भी डालेंगे, देखते क्या सीन होता है। तो आज की वीडियो में इतना भाई लोग यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।